Hello guys, D S EDU and tech में आप लोगों का स्वागत है और इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ पांच ऐसे टेक्निक या तरीके के बारे में जिनसे आप जिस organization में काम कर रहे हो उस company या organization से सैलरी के अलावा भी आप एक्स्ट्रा इनकम कैसे कर सकते हो। उस पांच वे या टेक्निक को जानने से पहले हम लोग समझ लेते हैं कुछ सैलरी से रिलेटेड टर्म्स के बारे में जो सभी एम्प्लॉयज़ को मिलता है एज अलाउंसेस, और उन सभी टर्म्स को हम इस वीडियो में इंक्लूड नहीं करेंगे। जैसे कि एच आर ए, जो जो company house rent allowances provide करता है उन सभी कंपनीज में सारे एम्प्लॉयज़ को एच आर ए मिलता है, तो उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे। फिर आता है ट्रैवल अलाउंसेस, फिर पी एफ मतलब प्रॉफिट एंड फंड और अदर एक्सपेंसेस जैसे कि एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन पर शिफ्ट होना, फिर वर्क फ्रॉम होम में इंटरनेट का बिल, हर साल सैलरी में जो इंक्रीमेंट होता है या प्रमोशन होता है, इन सभी केसेस में अमाउंट रीइंबर्स हो जाता है। और ये जितने भी केसेस मैंने आपको बताया है ये सभी एम्प्लॉयज के लिए कॉमन है, इसलिए हम इन सभी केसेस को इस वीडियो में इंक्लूड नहीं करेंगे। बढ़ते फर्स्ट तरीके की तरफ। वैसे शिफ्ट अलाउंसेस रिलेटेड बहुत सारे कमेंट आता रहता है। शिफ्ट अलाउंस की फैसिलिटी उन सभी कंपनीज में है जहां twenty four into seven support project में काम होता है। कोई भी डेवलपमेंट रिलेटेड प्रोजेक्ट में शिफ्ट अलाउंस नहीं होता है। मॉर्निंग, नून, नाइट मेनली तीन टाइप के शिफ्ट होता है और कुछ कुछ company में स्विंग शिफ्ट होता है जो कि इवनिंग में स्टार्ट होता है। इन सभी टाइप के शिफ्ट में नाइट शिफ्ट वालों की शिफ्ट अलाउंसेस की अमाउंट सबसे ज्यादा होता है। मोस्ट ऑफ the company में एंट्री लेवल पे नाइट शिफ्ट अलाउंसेस की amount four hundred rupees per day होता है, मतलब सैलरी के साथ eight to nine thousand rupees per month shift allowances credit होता है और बाकी शिफ्ट की amount two fifty rupees per day या three hundred rupees per day होता है। पर मैनेजर्स के लिए यही अमाउंट फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट ज्यादा होता है। तब नाइट शिफ्ट अलाउंसेस की amount seven to eight hundred rupees per day होता है। अगर आपको शिफ्ट अलाउंसेस के बारे में और ज्यादा जानना है तो मेरा ये वाला वीडियो देख सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन में और डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे मिल जाएगा। अब बढ़ते वीडियो की सेकंड वे की तरफ। अभी ऑन कॉल क्या है? हर company में पर्टिकुलर वर्किंग आवर होता है। किसी किसी company में नाइन और किसी किसी company में नाइन पॉइंट फाइव our होता है। कोई स्पेशल सिचुएशन पे अगर आपको उस वर्किंग आवर को एक्सटेंड करना पड़े तो आप ऑन कॉल के लिए अप्लाई कर सकते हो company के टाइम मैनेजमेंट वाले पोर्टल पे। कुछ कुछ company में रूल होता है कि अगर आप nine point five hour working hour के बाद थ्री our या उससे ज्यादा वर्किंग आवर को एक्सटेंड करते हो तो company आपको उस एक्सटेंडेड थ्री our के लिए आपको पूरे दिन की सैलरी प्रोवाइड करेगा। मतलब मान लीजिए आपकी salary per day thousand rupees है, मंथली थर्टी थाउजेंड के हिसाब से, तो ऑन कॉल अप्लाई करने के बाद आपको उस दिन थाउजेंड रुपीज की जगह टू थाउजेंड रुपीज मिलेगा। बढ़ते हैं थर्ड वे की तरफ। रैंक जैसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे कोडिंग चैलेंज होता रहता है, ठीक वैसे ही company में इंटरनली कोडिंग चैलेंज होता है। ये कोई नॉर्मल चैलेंज नहीं है, company के क्लाइंट की प्रोजेक्ट से रिलेटेड इशू होता है। इसको सॉल्व करने पे आप डॉलर में कमा सकते हो। डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से हंड्रेड डॉलर से थाउजेंड डॉलर तक एक चैलेंज सॉल्व करके अर्न कर सकते हो। अब है फोर्थ वे की बारी। अगर आप अपने दोस्त या रिलेटिव्स को आपके थ्रू आपकी company में ज्वाइन करवाते हो तो मोस्ट ऑफ the time उस दोस्त की मंथली सैलरी आपको मिल जाता है एज अ रेफरल बोनस। मैंने मोस्ट ऑफ the time इसलिए कहा क्योंकि ज्यादातर I T company में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड तक रेफरल बोनस की अमाउंट होता है। मतलब अगर आपके दोस्त की सैलरी हायर साइड पे है, मंथली एटी थाउजेंड या वन लाख या वन पॉइंट फाइव लाख है, तो भी आपको सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज ही मिलेगा। और ये रेफरल बोनस ज्वाइनिंग बोनस की तरह एक टाइम के लिए नहीं होता है, जितनी बार आप किसी को रेफर करोगे अपने साइट से उतनी बार आपको बोनस मिलता रहेगा। रेफरल बोनस की बेस्ट पार्ट है कि ये सिर्फ एम एन सी में ही एप्लीकेबल नहीं है, स्टार्टअप, मिड कैप और स्मॉल कैप company में भी अप्लाई होता है। अब बढ़ते वीडियो की लास्ट वे की तरफ, जो कि बेस्ट वे है। दो company के एग्जाम्पल लूंगा, infosys एंड wipro. उससे पहले एक एग्जाम्पल के थ्रू जान लेते हैं कि बोनस शेयर क्या होता है। मान लीजिए किसी company ने डिक्लेयर किया है कि वो one is to five ratio पे बोनस शेयर देगा, मतलब अगर आपके पास पांच शेयर है तो company आपको एक शेयर फ्री में देगा। तो बोनस मिलने के बाद आपके पास company के टोटल छह शेयर हो जाएगा। ठीक उसी तरीके से अगर आपके पास company की सौ शेयर्स है तो वन पॉइंट फाइव रेशियो पे बोनस शेयर मिलने के बाद आपके टोटल नंबर ऑफ शेयर्स एक सौ बीस हो जाएगा। अब infosys की बोनस शेयर की हिस्ट्री आपके सामने है। ईयर टू थाउजेंड में सोलह जून को infosys की एक शेयर की प्राइस था वन थर्टी वन रुपीज। जून महीने में ये वीडियो बना रहा हूँ तो इसीलिए एक रैंडम डेट सेलेक्ट कर लिया। मान लीजिए आपके फादर ने उस टाइम पे वन थर्टी वन रुपीज पे हंड्रेड नंबर ऑफ शेयर्स खरीद लेता तो उस हंड्रेड शेयर की वैल्यू थर्टीन थाउजेंड one hundred rupees होता। और पता है दो हज़ार बाईस में एट जून को उस thirteen thousand one hundred rupees invested amount की वैल्यू कितना होता? अप्रोक्सीमेट नाइंटी फाइव लाख के आसपास होता। थोड़ा कैलकुलेशन को समझने की कोशिश करते हैं। ईयर टू थाउजेंड से लेकर टू थाउजेंड थ्री तक company ने कोई बोनस शेयर डिक्लेयर नहीं किया है। टू थाउजेंड फोर में infosys ने थ्री टू वन रेशियो पे बोनस शेयर डिक्लेयर किया है, मतलब अगर आपके पास एक शेयर है तो आपको तीन शेयर फ्री में मिलेगा। अगर किसी ने उस टाइम पे हंड्रेड शेयर खरीदा तो company उसे थ्री हंड्रेड शेयर एक्स्ट्रा दे देगा फ्री में, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर आपके पास हो जाएगा चार सौ। फिर company ने टू थाउजेंड सिक्स पे वन is to one पे बोनस शेयर डिक्लेयर किया है, तो अब हमारे पास था फोर हंड्रेड शेयर और company फिर से आपको फोर हंड्रेड शेयर फ्री में देगा, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर हो जाएगा एट हंड्रेड। ठीक इसी तरह से टू थाउजेंड फोर में वन is to one ratio पे, टू थाउजेंड फिफ्टीन में भी one is to one ratio पे और टू थाउजेंड एटीन पे वन is to one ratio पे बोनस शेयर मिलने के बाद वो खरीदी हुई वन हंड्रेड शेयर बढ़ के सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड शेयर हो जाएगा। तो इन सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड share को अगर करंट प्राइस एट जून के हिसाब से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइंटी फाइव लाख से भी ज्यादा होता है ये अमाउंट। सेम तरीके से wipro का भी कैलकुलेशन मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ईयर टू थाउजेंड पे अगर आप wipro के सौ शेयर लेते तो दस हजार पांच सौ रुपीज में सौ शेयर आ जाता और दो हज़ार चार, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार दस, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार उन्नीस में वही सौ शेयर बढ़ के two six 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 number of share होता। और इतने नंबर ऑफ शेयर के साथ अगर आप रिसेंट शेयर प्राइस को मल्टीप्लाई करेंगे तो अमाउंट कुछ बारह लाख से भी ज्यादा होता है। पर स्टॉक में एक प्रॉब्लम है कि सारे company की शेयर स्टॉक मार्केट में लिस्ट नहीं है। तो ये था पांच ऐसे तरीके आप जिस भी organization में काम कर रहे हो वहां से सैलरी के अलावा भी एक अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हो। फास्ट अपडेट के लिए आप D S EDU & TECH के फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हो। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो या कोई भी शिकायत हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर दीजिए, मैं जरूर रिस्पॉन्स करूंगा। Thank you for watching this video. मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।